तो हेलो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों के पास भी फ्लिपकार्ट एक्सिस कार्ड है और आप लोग इसका बिल का रिपेमेंट करना चाहते हो या जो भी इसका बिल क्रिएट हुआ है, जो भी बिल जनरेट हुआ है उसको आप लोग ईएमआई में कन्वर्ट करना चाहते हो तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना और जो भी स्टेप मैं अब बताता हूँ सारा कुछ आपको फॉलो करना है। आप लोग आसानी से इसका बिल पेमेंट तो कर ही पाओगे, साथ ही साथ आपको कैशबैक मिलने वाला है और यहाँ जो पेमेंट करोगे उसको आप लोग ईएमआई में भी कन्वर्ट कर पाओगे। तो कैसे करना है सारा प्रोसेस इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो बस आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना है। जो भी स्टेप मैं बताता हूँ सारा आपको फॉलो करना है। आप लोग आसानी से इसका बिल पेमेंट कर पाओगे, कैशबैक ले पाओगे और साथ ही साथ ईएमआई में कन्वर्ट भी कर पाओगे। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ, जानते हैं आगे का प्रोसेस। उससे पहले अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना है। इन फ्यूचर कोई भी वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप लोग वीडियो को सबसे पहले देख पाओगे। तो सबसे पहला जो काम आपको करना है, करना क्या है, प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद अब आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है एक्सिस कार्ड। एक्सिस आप लोग जैसे ही सर्च करोगे, एक्सिस भी सर्च कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर इसका अपडेट आया हुआ है एक्सिस मोबाइल का तो आप लोग इसको अपडेट कर लेना। मेरे यहाँ देख रहे हो, इस पर टैप करता हूँ तो यहाँ ओपन का ऑप्शन आ रहा है, जबकि यहाँ आप लोग देख पा रहे हो अपडेट का ऑप्शन आ रहा है। तो अगर आप लोगों के साथ भी ऐसा है तो सबसे पहले अपडेट कर लेना, क्योंकि अगर आप लोग अपडेट नहीं करते हो तो बहुत सारा कैशबैक का जो ऑप्शन है वो आपको शो ही नहीं होता है। तो सबसे पहले आप लोग इसको अपडेट कर लेना। जैसे ही ये अपडेट होता है इसको हम लोग कर लेते हैं ओपन और जानते हैं आगे का प्रोसेस। तो यहाँ से अपडेट हो चुका है, अब मैं इसको कर ले रहा हूँ ओपन। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से ये ओपन होगा। नया फीचर्स आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो। अभी यहाँ से स्किप कर देंगे। स्किप करने के बाद कुछ इस तरीके से ये ओपन होगा। लिंक your bank account आ रहा है तो अभी हम लोग इसको करेंगे टैप और यहाँ से अगर आपने लॉक लगा रखा है तो लॉक को यहाँ से कर लेना ओपन, या फिर आप लोग एम पिन भी डाल सकते हो। अब यहाँ से फिर से लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है, हम लोग फिर से इसको कर लेंगे लॉगिन। अब जैसे ही लॉगिन करोगे कुछ इस तरीके से ये ओपन हो जाएगा। अब व्हाट्स न्यू का ऑप्शन आ रहा है, अभी हम लोग इसको ऐसे ही रहने देते हैं। अब यहाँ पे देखोगे काफ़ी सारा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को welcome करके आ रहा है। टोटल बैलेंस जो है वो शो कर रहा है। बैलेंस इसलिए नहीं शो कर रहा है क्योंकि मेरा एक्सिस में यहाँ अकाउंट नहीं है एक्सिस बैंक में, और मैंने एक्सिस का कार्ड बना रखा है फ्लिपकार्ट के थ्रू। अभी नीचे आ जाओगे और आपको काफ़ी सारा ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे रिवार्ड्स हो गया, रिवार्ड पॉइंट हो गया, festive offer, convert to EMI जो कि आपको यहीं देखने को मिल जा रहा है, ASP हो गया, ब्लॉक कार्ड, रिप्लेस कार्ड। अभी आपको करना क्या है, यहाँ पे देखोगे प्रोडक्ट पे आ जाना है और अकाउंट हो गया, credit card, FD, RD, loans, और यहाँ पे कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इंस्टा इन्वेस्ट हो गया, डीमेट अकाउंट हो गया। तो अभी हम लोग करेंगे क्या, क्रेडिट कार्ड वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेंगे। अब जैसे ही इस पर आप लोग टैप करोगे कुछ इस तरीके से ये लोडिंग लेगा और आपका जो भी लिमिट बचा हुआ है, जो भी आपने यूज किया, टोटल आउटस्टैंडिंग भी दिखा देगा और अवेलेबल लिमिट भी यहाँ पे शो कर देगा।
टोटल जो मुझे लिमिट मिला हुआ है 30,000 का है, जिसमें से कि 21,122 रुपये मैंने यहाँ पे यूज कर रखा है। अब मेरा यहाँ जो लास्ट पेमेंट डेट है आपको ही पता होगा, हर महीने के 30 तारीख को हम लोग पेमेंट करते हैं और मेरा जो बिल लगभग जनरेट हुआ है 18,372। यहाँ पे आप लोग देख रहे हो बिल जनरेट हो गया। मिनिमम ड्यू, अब काफ़ी लोगों के मन में रहता है कि क्या हम मिनिमम ड्यू ले सकते हैं, मिनिमम ड्यू पेमेंट कर सकते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है आपको, क्योंकि 30 से 40% तक आपको यहाँ पे लगने वाला है अगर आप लोग मिनिमम ड्यू करते हो। उससे अच्छा रहेगा कि आप लोग EMI में कन्वर्ट कर लो, ज़्यादा बेस्ट होने वाला है। तो अभी हम लोग करेंगे क्या, नीचे आप लोग देखोगे ऑफर्स हो गया, ट्रांजेक्शन हो गया, कंट्रोल सेंटर हो गया। नीचे और करते हैं तो कुछ भी आपको देखने को नहीं मिलता है। आपने जो भी यूज किया है सारा कुछ आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। तो अगर आप लोग EMI में कन्वर्ट करना चाहते हो, अगर आप लोगों ने एक ट्रांजेक्शन को करना है एक सिलेक्ट करोगे, दो को करना है दो सिलेक्ट करोगे और कन्वर्ट टू EMI 2 यहाँ आ जाएगा। दो आपने सिलेक्ट किया दो आएगा, तीन करोगे तीन आएगा, अगर एक करते हो एक आएगा। अब यहाँ पे देखोगे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ से एग्री करना पड़ेगा तभी आप लोग यहाँ से कर सकते हो। अभी हम लोग यहाँ से इसको ऐसे ही रहने देते हैं और यहाँ पे देखोगे मैक्स आपका यहाँ पे सिलेक्ट है, आप लोग इसको 12 महीने कर सकते हो, 9 महीने कर सकते हो, 6 महीने कर सकते हो या फिर आप लोग कस्टम भी कर सकते हो। और जो आपका EMI बन रहा है 6 महीने का 1801 रुपये बन रहा है और आपका 18% का यहाँ पे चार्ज लग रहा है। और यहाँ पे जो भी आपका चार्ज है सारा कुछ आपको यहाँ पे शो कर दिया जा रहा है। यहाँ पे टोटल देख रहे हो तो 2886 रुपये 07 पैसे लग रहे हैं। अब यहाँ जो हमने मंथ सिलेक्ट किया, 6 मंथ सिलेक्ट किया तो 2886 आप लोग यहाँ से कैलकुलेट भी कर सकते हो, 2886 गुना 6। तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो जो भी आपका चार्ज लग रहा है 15,000 का यहाँ पे लगभग 16,000 है और यहाँ पे जो हमारा चार्ज लग रहा है टोटल 17,316 रुपये और यहाँ हमने जो यूज किया है 16,442 रुपये। तो आप लोग यहाँ से माइनस कर सकते हो। यहाँ से हम लोग सबसे पहले कैलकुलेट करेंगे और माइनस करेंगे 16,442 रुपये। तो आपको 874 रुपये 6 महीने के लिए लग रहा है। अगर आप लोग इसको EMI में कन्वर्ट करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो। आप यहाँ से एग्री करोगे और कन्वर्ट टू EMI वाले ऑप्शन पे आपको नीचे टैप कर देना है। यहाँ से करोगे और आपका आसानी से EMI में कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन आपको रीपेमेंट करना है तो आप लोग इस पर कर दोगे टैप, टैप करोगे लेकिन आप लोग यहाँ पे देखोगे तो आपको पेमेंट का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। यहाँ पे नाउ आ रहा है लेकिन इस पर टैप करोगे तो आपका पेमेंट का ऑप्शन नहीं आएगा। अगर आपका एक्सिस में अकाउंट है, एक्सिस बैंक में, तब आप लोग आसानी से कर सकते हो। अगर बैंक अकाउंट नहीं है तब आपको यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकता है। अब जिनका भी नहीं है वो लोग करेंगे क्या, यहाँ से कट कर देना है सीधा सा। अगर आप लोगों को कैशबैक चाहिए तो उसके लिए आप लोग क्या करोगे, प्ले स्टोर में आ जाओगे या फिर आप लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप लोग MOBIKWIK download कर सकते हो। MOBIKWIK अभी सबसे बेस्ट एप्लीकेशन है। यहाँ से आप लोग पैसे भी निकाल सकते हो क्रेडिट कार्ड का और यहाँ से आप लोग पेमेंट भी कर सकते हो मिनिमम चार्ज में।
अब पेमेंट के लिए आप लोगों को यहाँ कैशबैक भी मिलता है, तो MOBIKWIK यहाँ पे देख रहे हो इसका भी अपडेट आया हुआ है। मैं सबसे पहले अपडेट कर ले रहा हूँ। आप में ओपन का ऑप्शन आ जाएगा, ओपन कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। तो फाइनली हमारा यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है, अपडेट हो चुका है। अब यहाँ से कर लेंगे ओपन। ओपन करने के बाद मैंने यहाँ पे लॉक लगा रखा है, तो सबसे पहले तो मैं इसको ओपन कर लूँगा। ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पे पेमेंट करना है, तो कार्ड पेमेंट आप लोग यहाँ से आसानी से कर सकते हो। अभी इसको ओपन होने देना, लॉन्च the app वाले ऑप्शन पे टैप कर देना। अभी इस तरीके से ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे देखोगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा बिल एंड रिचार्ज। तो आपको करना क्या है, क्रेडिट कार्ड पेमेंट भी आप लोग यहाँ पे देख रहे हो, तो इस पर कर देना है टैप। अब जैसे ही आप लोग टैप करोगे यहाँ से पे नाउ कर देना है। पे नाउ करने के बाद जो आपका अमाउंट था वो आपको यहाँ पे डाल देना है। जितना भी आपका अमाउंट है वो यहाँ से डाल दोगे। अब आपको यहाँ पे देखो, अगर कैशबैक चाहिए तो आप लोग को फुल पेमेंट करना है। जितना भी आपका पेमेंट होता है, जितना भी आपने निकाल रखा है, जितना भी यूज कर रखा है, उसको सारा पेमेंट करोगे तब आपको MOBIKWIK की तरफ से आपको 1% का कैशबैक मिलेगा। हाँ, यहाँ पे एक प्रॉब्लम और है कि अगर आप लोग उस पैसे को इंस्टेंट यूज करना चाहते हो तब आपके साथ दिक्कत हो सकता है। दिक्कत क्या होने वाला है, दिक्कत ये होने वाला है कि ये सेटलमेंट होने में थोड़ा टाइम ले लेता है। अगर आप लोगों को इंस्टेंट पेमेंट चाहिए, इंस्टेंट आप लोग ट्रांसफ़र करते हो, आप लोगों को इंस्टेंट चाहिए तो आप लोग यहाँ से कर सकते हो, मतलब पेटीएम से कर सकते हो। आप लोग जैसे ही यहाँ से पेमेंट करोगे मैक्सिमम आपको 2 से 3 मिनट लगेगा और आपका पैसा सेटल हो जाता है, आपका क्रेडिट कार्ड में ये ऐड हो जाता है। काफ़ी लोगों को शॉपिंग करना होता है, जिसकी वजह से भी इंस्टेंट पेमेंट वो चाहते हैं, तब आपको MOBIKWIK से नहीं करना है, कैशबैक के लिए नहीं जाना है, क्योंकि मैक्सिमम आपको 100 का ही कैशबैक मिलने वाला है। तो इस तरीके से आप लोग पेमेंट कर सकते हो फ्लिपकार्ट एक्सिस कार्ड का और कैशबैक भी ले सकते हो, साथ ही साथ EMI में भी कन्वर्ट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, वीडियो को करते हैं समाप्त। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में।